नमस्कार, मैं हूं सौभाग्य गुप्ता। स्वागत है आपका Hindusthan Samachar के digital platform HS News पर। एचएस प्राइम में पेश है दिन भर की बड़ी खबरें। टल सकती है निर्भया के गुनहगारों की फांसी, डेथ वारंट पर कोर्ट का स्टे, जज ने कहा दोषियों की रिपोर्ट दे जेल अधिकारी। बिहार पहुंचे शाह, कहा नीतीश कुमार के नेतृत्व में एनडीए लड़ेगी विधानसभा चुनाव, CAA पर लोगों को गुमराह ना करें लालू यादव। रायसीना डायलॉग 2020 में बोले सीडीएस जनरल bipin rawat, कहा अमेरिका की तरह करेंगे आतंक का खात्मा। indra gandhi पर Sanjay Raut के बयान से महाराष्ट्र में मची हलचल, congress ने जताई आपत्ति, बीजेपी बोली आपराधिक रिश्तों की जांच हो। BCCI की contract list से mahendra singh dhoni बाहर, किसी भी कैटेगरी में नहीं मिली जगह, सोशल मीडिया पर भावुक हुए फैंस। patiala house court ने Nirbhaya Case के दोषी मुकेश सिंह की याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि 22 जनवरी को फांसी नहीं हो सकती है। कोर्ट ने अभियोजन पक्ष की दलील मानते हुए कहा कि दोषियों को 22 जनवरी को फांसी नहीं दी जा सकती है, क्योंकि उनकी दया याचिका राष्ट्रपति और दिल्ली के उपराज्यपाल के पास लंबित है। कोर्ट ने कहा कि दया याचिका लंबित होने के कारण डेथ वारंट पर स्वतः ही रोक लग गई है। कोर्ट ने कहा है कि नई तारीख क्या होगी, जेल अथॉरिटी के जवाब से तय होगा। patiala house court ने 7 जनवरी को दोषियों के लिए डेथ वारंट जारी किया था। केंद्रीय गृह मंत्री और बीजेपी अध्यक्ष amit shah आज बिहार के वैशाली पहुंचे। यहां उन्होंने नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जन जागरण अभियान के तहत एक जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने इसी साल बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर कहा कि ये चुनाव नीतीश कुमार के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। amit shah ने कहा कि कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं, आज सारी अफवाहों का निराकरण करने आया हूं। बिहार के अंदर अलग चुनाव नीतीश जी के नेतृत्व में एनडीए लड़ेगी, बीजेपी और जेडीयू एक साथ लड़ने वाले हैं।
जिनको इसमें वोट बैंक दिखाई पड़ती है, अपना राजनीतिक उल्लू सीधा करने की बात दिखाई पड़ती है, ये इसका विरोध कर रहे हैं, वो गुमराह कर रहे हैं इस देश की माइनॉरिटी को, इस देश के युवाओं को कि CAA से आपकी नागरिकता चली जाएगी। ये नरेंद्र मोदी सरकार है, भारत की भूमि पर भारत विरोधी नारा जो लगाएगा, भारत माता के टुकड़े करने की बात करेगा, उसकी जगह जेल की सलाखों के पीछे होगी, कहीं और हो नहीं।
केंद्रीय मंत्री prakash javedkar ने congress और आम आदमी पार्टी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने सिख दंगों को लेकर कहा कि दोषियों पर congress ने कोई कार्रवाई नहीं की, बल्कि दोषियों को संरक्षण देने का काम किया है। वहीं निर्भया के दोषियों को फांसी दिए जाने में हो रही देरी को लेकर उन्होंने आप सरकार पर भी हमला बोला। केंद्रीय मंत्री ने आरोप लगाया कि देश को झकझोर देने वाले Nirbhaya Case के दोषी आज तक फांसी नहीं लटके। इसका एकमात्र कारण दिल्ली की आम आदमी पार्टी की सरकार की लापरवाही है।
निर्भया देश को झकझोरने वाला जो निर्भया कांड हुआ, बलात्कार एवं हत्याकांड जो हुआ, उसके आरोपी अभी तक फांसी पर नहीं लटके। इसका एक ही कारण है, आम आदमी पार्टी की जो दिल्ली सरकार है, इनकी लापरवाही के कारण वो फांसी पर नहीं लटके हैं। उच्चतम न्यायालय ने उनका अपील 2017 में ही खारिज किया था और उनको फांसी की शिक्षा सजाए मौत दी थी। लेकिन एक प्रोसेस होती है कि तिहाड़ जेल अथॉरिटीज को उनको नोटिस देनी पड़ती है कि आपको ऐसे ऐसी फांसी की सजा हुई है, आपको दया याचिका करना है या क्यूरेटिव पिटीशन करना है या जो भी कानूनी आपके अवसर है वो लेना है तो अभी ले लो, नहीं तो आपको फांसी मिलेगी। लेकिन ये नोटिस दो ढाई साल दी ही नहीं, अक्टूबर 19 तक नहीं दी। ये जो ढाई साल का डिले है, देरी है, ये कॉम्प्लिसिटी है दिल्ली सरकार की गुनहगारों के प्रति जो सहानुभूति है, और उसका ये नतीजा है कि दो साल ढाई साल उनको सूचना ही नहीं दी, उनको नोटिस ही नहीं दी, इसके कारण उन्होंने अपील नहीं किया। अब उन्होंने अपील किया। अब इनके वकील परसों खड़े हुए कोर्ट में और राहुल मेहरा, और उन्होंने कहा कि 22 को फांसी नहीं लग सकती, पूरा देश 22 को फांसी लगे एक बार देश के बहुत अट्टल बदमाशों को, ये सोच रहा है, ये देखना चाहता है। और अब आम आदमी पार्टी के राज्य सरकार के वकील कह रहे कि 22 को फांसी नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि अभी अपील का वक्त है। ये वकील वक्त दिया किसने? ये अगर 2017 में Supreme Court के निर्णय के बाद एक सप्ताह में अगर उनको नोटिस दिया जाता तो आज तक सारे उनके जो अपील के अधिकार है वो खत्म होके वो कभी के फांसी लटक चुके होते। देश को एक न्याय मिलता कि इतना घृणास्पद काम करने के बाद उनको एक न्याय की भावना होती।
और गुनहगारों को एक सबक होता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दिल्ली सरकार के इस पूरे व्यवहार से जनता क्षुब्ध है, जनता जवाब मांगेगी कि क्यों डिले किया। बताइए, दिल्ली सरकार ने Supreme Court का निकाल निर्णय उनको क्यों नहीं नोटिस के रूप में दिया? उसके कारण आज ये देरी हुई है, वो फांसी अभी नहीं लटके हैं और दिल्ली सरकार के वकील कहते हैं कि 22 तारीख को फांसी नहीं होगी, हम इसकी पूरी भर्त्सना करते हैं।
रायसीना डायलॉग 2020 में आज भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat ने शिरकत की। इस दौरान उन्होंने पाकिस्तान को सख्त लहजे में चेतावनी दी। जनरल bipin rawat ने कहा कि आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हो रही है, ये आगे भी जारी रहेगी। जब तक हम आतंकवाद की जड़ तक नहीं पहुंच जाते तब तक हमें मजबूरन इसके साथ ही रहना होगा। आतंक के खात्मे के लिए हमें अमेरिका की राह पर चलना होगा। अमेरिका ने 9/11 हमले के बाद आतंकवाद के खात्मे की दिशा में सख्ती से कदम बढ़ाए। इसी कार्यक्रम में उन्होंने देश में लोगों को कट्टर बनाए जाने, कश्मीर में पैलेट गन के इस्तेमाल जैसे गंभीर सवालों के भी जवाब दिए। भारत ने पाकिस्तान और चीन को एक बार फिर से नसीहत दे दी है। unsc में कश्मीर के मुद्दे को उठाने को लेकर आज विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा कि पाकिस्तान ने द्विपक्षीय मसले पर चर्चा के लिए यूएन के मंच का दुरुपयोग किया है, लेकिन उससे एक बार फिर से शर्मिंदगी झेलनी पड़ी। इसके साथ ही भारत ने चीन को कहा है कि इससे सबक लेना चाहिए और भविष्य में इस तरह के कदम से बचना चाहिए। रवीश कुमार ने आगे कहा कि एक unsc सदस्य चीन के माध्यम से पाकिस्तान द्वारा फिर से द्विपक्षीय मामले पर चर्चा के लिए यूएन के मंच का दुरुपयोग किया गया है। unsc में कश्मीर मुद्दे को लेकर कहा गया कि ये द्विपक्षीय मसला है।
एक unsc सदस्य के माध्यम से पाकिस्तान द्वारा फिर से द्विपक्षीय मामले पर चर्चा के लिए unsc के मंच का दुरुपयोग करने का प्रयास किया गया। unsc के अधिकांश सदस्यों का मानना था कि unsc ऐसे मुद्दों के लिए सही मंच नहीं है और इस पर भारत और पाकिस्तान के बीच द्विपक्षीय रूप से चर्चा होनी चाहिए। इसलिए जो इनफॉर्मल और क्लोज डोर सेशन था उसका कोई नतीजा बाहर नहीं आया। इससे एक बार फिर यह जाहिर हो गया है कि पाकिस्तान के बेबुनियाद आरोपों में कोई सच्चाई नहीं है या सच्चाई का अभाव था। हमें पूरी उम्मीद है कि यह संदेश, संदेश पाकिस्तान को स्पष्ट रूप से चला गया है कि यदि भारत और पाकिस्तान का जो मुद्दा है, अगर वो चर्चा करना, करने लायक है, करने योग्य है, तो ये सिर्फ भारत और पाकिस्तान के बीच में ही हो सकता है।
और हमारी ये भी सलाह है कि पाकिस्तान को ये बार-बार तीन महीने में, चार महीने में ये शर्मिंदगी से बचनी चाहिए। उनको समझना चाहिए कि जो उनका झूठ है, जो वो एक नज़रिया पेश करते हैं, उस नज़रिए का ग्लोबल कम्युनिटी में उसका कोई टेकर्स नहीं है।
जम्मू कश्मीर में श्रीनगर पुलिस ने आज जैश ए मोहम्मद आतंकी मॉड्यूल का भांडाफोड़ किया है। पुलिस ने पाँच आतंकियों को गिरफ्तार किया है। ये आतंकी 26 जनवरी को बड़े आतंकी हमले की साजिश रच रहे थे। गिरफ्तार आतंकी 26 जनवरी को ग्रेनेड से हमला करने की तैयारी में थे। शिवसेना प्रवक्ता Sanjay Raut की तरफ से पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी पर दिए गए बयान पर अब विपक्ष कांग्रेस पर हमलावर हो गया है। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कांग्रेस नेताओं से पूछा कि इंदिरा जी जैसे शीर्ष नेताओं पर आरोप लगाने के बाद कांग्रेस चुप क्यों रहती है। फडणवीस ने कहा कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी को संजय के इन आरोपों और करीम लाला पर जवाब देना चाहिए। देवेंद्र फडणवीस ने सवाल खड़े करते हुए कहा कि क्या कांग्रेस को चुनाव जीतने के लिए अंडरवर्ल्ड से मदद लेनी चाहिए? क्या पुलिस आयुक्त अंडरवर्ल्ड की सहमति से योजना बना रहे हैं? उन्होंने आगे कहा कि मुंबई में कांग्रेस बम हमलावरों से कैसे निपटती है, सोनिया, राहुल, प्रियंका इसका जवाब दें। हालाँकि विवाद पर मचे बवाल के बाद शिवसेना प्रवक्ता Sanjay Raut ने अपने बयान पर सफाई भी दे दी है। झारखंड के खूंटी में चार नाबालिग लड़कियों से सामूहिक दुष्कर्म की घटना सामने आई है। बताया गया है कि घटना बुधवार शाम की है। छह लड़कियाँ मकर संक्रांति पर रंग रोड़ा मेला देखकर वापस अपने घर फूंदी गाँव लौट रही थीं। आरोपियों ने लड़कियों को अकेला देखकर पकड़ लिया। इस बीच आरोपियों के चंगुल से दो लड़कियाँ भागने में सफल रहीं, जबकि चार लड़कियों को आरोपियों ने पकड़ लिया और उनके साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। लड़कियों की उम्र 12 से 15 साल के बीच है और ये सभी पांचवी और छठी कक्षा में पढ़ती हैं। पीड़िताओं ने बताया कि वो सभी मेला देखकर लौट रही थीं, तभी रास्ते में तीन बाइक पर सवार छह लड़कों ने उन्हें पकड़ लिया, जिसके बाद उन्हें एक सुनसान जगह ले गए और घटना को अंजाम दिया। पुलिस का कहना है कि एक आरोपी की पहचान हो गई है, अब आगे की कार्रवाई जारी है। शेयर बाजार में दिन भर उठापटक देखने को मिली। सुबह को शुरुआती कारोबार के दौरान सेंसेक्स ने बयालीस हजार के रिकॉर्ड स्तर को छुआ था। इसके साथ ही निफ्टी ने भी बाजार में पहली बार 12,377 के स्तर को छुआ। अमेरिका और चीन के बीच ट्रेड वॉर के बाद पहली ट्रेड डील होने के कारण बाजार में तेजी देखने को मिली थी। वहीं दोनों ही इंडेक्स ने मामूली बढ़त के साथ क्लोजिंग की।
BCCI ने टीम इंडिया के लिए कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया है। ये कॉन्ट्रैक्ट अक्टूबर 2019 से लेकर सितंबर 2020 तक के लिए है। इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए क्रिकेटर्स को चार श्रेणियों में बांटा गया है। इसके तहत ग्रेड ए प्लस में शामिल खिलाड़ियों को सालाना सात करोड़ रुपए दिए जाते हैं। ग्रेड ए के खिलाड़ियों को पांच करोड़ रुपए दिए जाते हैं। वहीं ग्रेड बी में तीन करोड़ और ग्रेड सी के खिलाड़ियों को एक करोड़ रुपए दिए जाते हैं। बड़ी बात तो ये है कि mahendra singh dhoni BCCI की contract list से बाहर कर दिए गए हैं। पिछली बार वो ए ग्रेड में शामिल थे। धोनी के अलावा दिनेश कार्तिक, अंबाती रायडू और खलील अहमद भी contract list से बाहर हो गए हैं। वहीं अब सबसे ऊंचे ग्रेड ए प्लस में भारतीय कप्तान virat kohli, उपकप्तान rohit sharma और वनडे फॉर्मेट के नंबर वन गेंदबाज जसप्रीत बुमराह शामिल हैं। इन तीनों खिलाड़ियों को कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार सात करोड़ रुपए दिए जाएंगे। बता दें कि वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के सेमीफाइनल में हार के बाद से धोनी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से दूर हैं। वो टेस्ट मैच से पहले ही संन्यास ले चुके हैं। बने रहिए HS NEWS के साथ। हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और हमारे Channel को भी जरूर सब्सक्राइब करें।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे Channel को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।